दोस्तों कैसे आप सभी, आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे। simple energy की simple one electric scooter ये एक ऐसी स्कूटर है जिसके बारे में सिर्फ हम सुन ही रहे हैं, लेकिन अभी तक कुछ देखने को नहीं मिला है। लेकिन रिसेंटली जो सुहास राजकुमार जी, जो कि सीईओ है simple energy के, उन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया को एक इंटरव्यू दिया है जिसमें बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज उन्होंने बताई है, जिसके बारे में आज मैं थोड़ा सा इलेबरेट करना चाहूंगा। एंड आप लोग पूछते हो ना कि भाई यार आप तो ओला एथर कुछ तो ले नहीं रहे हो, तो कौन सी गाड़ी ले रहे हो? सो दोस्तों मैं ले रहा हूँ simple energy की simple one electric scooter, book कर चुका हूँ नाइनटीन फोर्टी सेवन रुपीज देके। एंड जब ये गाड़ी आएगी तब ही ये हमको मिलेगी टेस्ट राइड करने के लिए। क्यों मैंने इस गाड़ी को सिलेक्ट किया है वो सुहास राजकुमार जी ने अपने इंटरव्यू में बोला है, हालांकि मेरे बारे में नहीं बोला है, उस गाड़ी की क्वालिटी के बारे में बताया है कि क्या चीज पे वो काम कर रहे हैं। कुछ चीजें ऐसी है जो सिंपल वन पहली बार कर रहा है और पूरे इंडिया में ये पहली कंपनी है जो ये चीज कर रही है। वेल, दोस्तों सबसे पहले बात आपको बता दूं कि कंपनी ने रिसेंटली इसके मोटर साथ ही साथ इसके जो बैटरी पैक है उस पर बहुत ज्यादा काम किया है। मोटर को काफी पावरफुल बनाया है और एफिशिएंसी भी बनाया है, जिससे कम बैटरी का यूज करके काफी अच्छी रेंज निकाल सके, ऐसे इस मोटर को डेवलप किया गया है। साथ ही साथ कंपनी के सीईओ ने एक और चीज बोला है कि इन्होंने रिसेंटली कोलैबोरेशन किया है आईआईटी इंदौर, यानी एमपी में जो आईआईटी इंदौर है वहां पे इन्होंने कोलैबोरेशन करके एक ऐसी चीज पे काम करा है जो कि इंडिया में आज तक किसी ने काम नहीं किया है। परफॉर्मेंस कंपोजिट मटेरियल यानी पीसीएम, और ये फर्स्ट ऐसी कंपनी है जिन्होंने इस पे काम किया है और खुद का ये चीज डेवलप किया है। इससे पहले अभी तक किसी कंपनी ने इस चीज पे काम नहीं किया है। और इस चीज पे काम करके सिंपल वन ने ये बोल दिया है कि हम एक ऐसा रिलायबल प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं जो कि एक्चुअल में कंज्यूमर परचेस करे तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से वो गाड़ी रहे, ऐसा नहीं कि कुछ समय बाद उसमें प्रॉब्लम आए, गाड़ी में दिक्कत आए और गाड़ी खत्म, ऐसा नहीं। इवन उन्होंने एक टॉन्ट करके भी बोला है कि हम कोई फैंसी लुकिंग स्कूटर नहीं बनाना चाहते, हम एक रिलायबल स्कूटर बनाना चाहते हैं जिसमें अप टू डेट प्लस सारे टेक्नोलॉजी रोजमर्रा के काम के और डेली के यूज के हिसाब से ऐसी गाड़ी बनाना चाहते हैं जो लंबे समय तक same performance, same battery backup, सब कुछ सेम चीज प्रोवाइड करती रहे। यानी कि इनकी आर एन डी पे बहुत ज्यादा काम चल रहा है। एक और चीज मैं आपको बता देता हूँ, फाइनली ये जो सिंपल वन है और simple energy की जो टीम है वो मूव कर चुकी है इनका जो मेन फैक्ट्री है वहां पे, जहां पे ये R N D centres plus सारी चीजें जो मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड सब कुछ वहां पे करना स्टार्ट कर चुके हैं। पहले इनकी 50 की टीम थी, अब ये बन गई है 200 की टीम और जुलाई तक ये 350 की टीम हो जाएगी। अब धीरे धीरे करके 1000 भी हो जाएंगे, ऐसा सुनने को मिला है। तो यहाँ पे सुहास राजकुमार जी ने बोला है कि फिलहाल वो प्रीमियम बजट कैटेगरी में ज्यादा फोकस कर रहे हैं और ऐसे कैटेगरी में अभी तो सिंपल वन है, बट नेक्स्ट कुछ फ्यूचर्स में और बोल सकते हो नेक्स्ट टू या थ्री इयर्स में कंपनी दो और मॉडल लाने वाली है simple energy के कंपेयर में। लेकिन जो मोटर का जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वो थोड़ा डिफर होगा, प्लस बैटरी का जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वो थोड़ा डिफर होगा। इवन सुहास राजकुमार जी ने ये तक भी बोल चुके हैं कि हम जो अपकमिंग प्रोडक्ट्स है उस पर काम करना स्टार्ट भी कर चुके हैं, यानी एक नेक्स्ट लेवल पे जाने का ये सोच रहे हैं। Simple one electric scooter शायद आने के बाद एक बोल सकते हो बॉटल नेक बन सकता है ओला इलेक्ट्रिक का, बट अभी के सिनेरियो में भाई ओला ने फोड़ दिया है। ओला को कोई भी टक्कर नहीं दे रहा है, कोई भी कंपनी नहीं है जो ओला के इक्विवेलेंट है, इतनी सेल्स है। रिसेंटली ओला ने एक चीज किया है जिसके ऊपर लोगों को बहुत नाराजगी है, यानी ई एम आई ऑप्शन ना देकर, और पेमेंट भी फुल है। बहुत लोग बोल रहे हैं कि यार हमारी तो जो लिमिट है वो वन लैक्स है, तो हम कैसे पेमेंट करें फाइनल पेमेंट। अभी तो ट्वेंटी थाउजेंड दे दिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो अगला पेमेंट है अगर एक लाख एक लाख दस हज़ार रुपये हुआ तो हम कैसे देंगे, जबकि हमारी लिमिट वन लाख की है। तो ये भी कुछ सोचना चाहिए ओला वालों को। मैंने बहुत ट्राई किया उनसे फाइंड आउट करने का, बट कोई रिप्लाई नहीं। लेट्स सी, अगर जैसे ही कुछ अपडेट आता है बता देता हूँ। simple energy की तरफ से फिलहाल तो यही अपडेट था। गुड न्यूज़ यही है कि भाई दो और गाड़ी आने वाली है simple energy की तरफ से। अब लोग बोलोगे पहले ये तो आ जाए, हाँ आ जाएगी भाई, आ जाएगी, काम चल रहा है, हो जाएगा, जुलाई तक आ ही जाएगा। कंपनी ने अनाउंसमेंट कर दिया तो क्या प्रॉब्लम है, फंडिंग हो चुकी है, आर एन डी हो चुकी है, लोग इन्होंने एक्वायर कर लिए काम करने के लिए, जब सब कुछ हो रहा है तो आ जाएगा। बस इतना ही था वीडियो के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना, नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और प्लीज शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।